तो आपने कभी ना कभी शिप्स को तो देखा ही होगा, सामने से नहीं तो आपने कहीं ना कहीं फिल्म्स में वगैरह में कहीं भी शिप्स को देखा होगा। लेकिन क्या आपको पता है कि सबसे बड़ी शिप कौन सी होती है? और जो ये ट्विटर ऐप आप यूज़ करते हो उसमें जो bird है, ये bird कौन सी है? तो आपकी फैमिली में कितने मेंबर्स हैं? चार, पाँच, छः, जितने भी मेंबर्स हैं, लेकिन एक फैमिली है जो दुनिया की सबसे और जिसमें वन मेंबर्स हैं। तो आज ऐसे फैक्ट्स की बारिश होने वाली है जिसे सुनने के बाद आप बोल पड़ोगे सुपर्ब। fact number ten तो दोस्तों आपने फिशेस को तो देखा ही होगा, तो एक टाइप की फ़िश आती है जिसे बरमुंडी फ़िश कहा जाता है और ये पैदा होने के साथ मेल होती है, चार साल में वो मैच्योर हो जाती है, मैच्योर होने के बाद वो फीमेल बन जाती है। एक और बार इसका नाम ले लूँ मैं, barramundi fish. Fact number nine तो आपका जिस दिन बर्थडे होता है, आप अपनी बर्थडे पार्टी मना रहे होते हो, उस दिन दो करोड़ और लोगों का बर्थडे होता है, क्योंकि उस दिन जिस दिन आप जन्मे होते हो उस दिन दो करोड़ और लोग आपके साथ जन्मे होते हैं। तो इससे पहले कि मैं अगला फैक्ट बताऊं, हमारे चैनल ज्ञान गैलेक्सी को सब्सक्राइब करो, बाजू का बेल आइकन जो होता है उसे दबा के ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लो, जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। fact number eight तो जल्दी से अब सब लोग अपनी आंखें बंद कर लो। हाँ, video चलते समय ही अपनी आंखें बंद कर लो तो और बताओ आपको क्या दिख रहा है। आप बोल रहे होंगे कुछ भी तो नहीं दिख रहा, लेकिन उसको देखो, वो कुछ भी को देखो वो ब्लैक दिख रहा होगा। नहीं नहीं, आप गलत हो, वो ब्लैक नहीं, वो असल में दूसरा कलर है, एंग्योर कलर, एंग्योर कलर। इसका डिफरेंस आप देख सकते हो ब्लैक और एंग्योर में, इसमें जी साइलेंट होता है एक। fact number seven तो आपने कभी ना कभी रेनबो तो देखा ही होगा। ये जो रेनबो ऐसे बहुत सारे डिफरेंट कलर का, लेकिन आपने आधा ही रेनबो देखा, ये छोटा सा पार्ट है। तो देखना चाहे तो आप इस फोटो को देखो, इसमें हाफ रेनबो दिख रहा है, लेकिन रेनबो ये कंप्लीट नहीं है। ये वाली जो फोटो है वो कंप्लीट है, ये एरोप्लेन से ली गई है। अगर आप एरोप्लेन में उस टाइम रेनबो निकले तो। fact number six तो एक टाइम का एक गेम आता है जिसमें एक्सट्रीम आयरनिंग कहते हैं, और इसमें ऐसी एकदम खतरनाक जगह पर, किसी पहाड़ पर या फिर किसी आइसी जगह पर जाके आयरनिंग पड़ती है। आयरनिंग यानी अपने कपड़ों को प्रेस करना पड़ता है। ये बहुत ही मज़ेदार गेम है, पता नहीं लोग ऐसे लेकिन क्यों करते हैं। fact number five तो दोस्तों आपने इस घोड़े, राजा, सिपाही, मंत्री वगैरह वगैरह जो भी होते हैं इसमें अपने इस गेम को तो कभी ना कभी खेला ही होगा। इस गेम को चेस कहते हैं। लेकिन क्या आपको पता है कि चेस की फुल फॉर्म क्या होती है जो आप ये गेम खेलते हो? इसकी कोई ऑफिशियल फुल फॉर्म नहीं है, लेकिन फिर भी इसे चैरियोट, हॉर्स, एलिफेंट, शोल्डर्स कहा जाता है। इसे ये ऐसे ही पर्सनल है, ऐसे ही। fact number four तो दोस्तों इस ब्रांडेड फ़ोन एप्पल आईफोन के बारे में तो आप जानते ही होंगे, लेकिन आपको क्या पता है इसके नीचे जो माइक होता है उसका तो आपको पता ही होगा। इसमें सॉन्ग जो भी आप बोलोगे वो रिकॉर्ड करने के लिए होता है। ऊपर एक माइक होता है जिसे सुनाई देता है, और पीछे एक माइक होता है उसका क्या यूज़ होता है? असल में उसका यूज़ होता है नॉइज़ कैंसिलिंग के कारण। जब आप बोल रहे होते हैं तो साइड की जो नॉइज़ होती है उसको कैंसिल यानी उसको ना रिकॉर्ड हो उसके लिए यूज़ किया जाता है। fact number three तो ये ट्विटर, ट्विटर ऐप आप इस्तेमाल करते हो जिसमें ये बर्ड होती है, तो इस बर्ड का नाम क्या है आपको पता है? इस बर्ड का नाम है लैरी, जो ट्विटर के इन्वेंटर्स ने रखा है। Fact नंबर टू, तो दोस्तों मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में आपसे पूछा था कि जो शिप्स होती है उसमें सबसे बड़ी शिप कौन सी होती है, तो उसका आंसर है सी वाइज जायंट। जी हाँ दोस्तों, ये दुनिया की सबसे बड़ी शिप होती है, जिसे आप इसकी फ़ोटो देख भी सकते हो कितनी बड़ी है ये। Fact नंबर वन, तो दोस्तों ये जो महाशय खड़े हैं इनका नाम है जियोन चैना। तो इनकी दुनिया की सबसे बड़ी फैमिली है, इनके थर्टी नाइन बीवी हैं, नाइन्टी फोर चिल्ड्रंस है, fourteen daughter in law and thirty grand childrens यानी पोता पोतियाँ। तो इनकी दुनिया की सबसे बड़ी फैमिली, इनकी मेंबर्स वन एट्टी इनकी फैमिली में। तो आप अभी तक वीडियो को देख रहे हो, यानी वीडियो आपको अच्छी लगी है तो जल्दी से लाइक कर दो, कमेंट कर दो, आपका फेवरेट पार्ट, अमेजिंग पार्ट कौन सा लगा, और जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो, हमारा चैनल ज्ञान गैलेक्सी।